बीती राद ग्राम देवली मार्ग इस्थीत खेत में काम कर रहे किसान के साथ मारपिट कर गरदन में चाकू से वार करने वाले आरोपित पुलिस के हत्ते चड़ गया है। पुलिस ने महज 12 गंटे में ही आरोपितों को गिरफतार करने में सफलता हसिल की है। एसपी धर्मवीर सिह ने बताये कि शुक्रवार को सभी आरोपित शराप के नशे में थे और रास्ते पर खड़े किसान के बैटे से उनकी कहा सुनी हुई थी जिसके बाद बीज बचाओ करने पहुचे चोड़ी निवासी दस्रत पटेल से मार पिट कर चाकू से वार कर दिया पाचो हमलावर सुनसान रास्ते से भाग निकले थे उन्हें पकड़ना चुनोती भरा था लेकिन पुलिस टीम ने वहतर काम किया किसान से मिले हुलिये के आधार पर आरोपितों की तलाश में टीम रात को ही जुड़ गई थी नाका बंधी भी की गई संदिक्दों के फोट करता था पुलिस टीम को प्रसस्ती पत्र और नगत इनाम से प्रोस्क्रत किया जाएगा व्यूरो रिपोर्ट खरकोल करीव आठ वजे देवली रोड पे दर्सत पटेल जो प्रशक है मुलते उनके ऊपर हमला हुआ चाकू से चोट पहुचा के उनको गंबीर रोपने खैल क की टीम कि सभी अधिकारी तद्काल मौके पहुंचे थे और यह पता लगा कि चाकू उनके शरीर में अभी है और वो काफी क्रिटिकल कंडिशन में हैं सबसे पहली प्रात्मिक्ता उनका उप्चार थी तो उप्चार के लिए पूरी ब्यवस्ताएं इन दौर में कराएगी ह यह गडना काफी गंबीड सी और गंबीरता को देखते हुए कही सारी टीमेस पे लगाएगी आधाना परवारी बिस्टान भगवान पोरा हमारे प्रविस्ट्रिल ऌइपी सधिकारी पूरी रात इसमें कॉम्मिंग ऑर सार्जिंग open चलाया गया की सारी लीड़्स इस स्थानिय भगवान पर विस्टान शेत्र के ही रहने वाले हैं घटना के समय इनका किसी कारण से विवाद हुआ था दसरत के लड़के से जब दसरत ने वहां पहुंचके इंटरवीन किया इन में से दो विक्तियों ने जो चाकू इनके पाद रखा हुआ था चाकू से हमला कर इन पांचों में से एक जो आरूपी है और लेटी उसका क्रिम्नल रिकोर्ड इस्थावारत जारी किये हुए हैं इनकी जो रिकोर्ड से वो देखे जा रहे हैं प्रेमाफेशिया यंग लड़के हैं और मुझे लगता है भ्रमित लड़के हैं और इस प्रकार की घटनाए कर कि समाज में अपनी इस्थावित करना चाहते हैं पांचों अरेश कर लिया गया है इनकी गुजरात की प्रस्ट्रूमी में है इनकी ट्रिम्नल रिकोर्ट कर रहे हैं इस पकाट 24 गंटे से भी कम समय में एक बहुत ही चुनोते पूर्ण अपराद में सभी जो आरूपी सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें